है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम बात करेंगे 8th mathematics की 6.3 एक्सरसाइज के फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ क्वेश्चन की, तो इनकी बात करेंगे। तो जो फोर्थ क्वेश्चन है हमारा वो क्या है वो देख लेते हैं। Find the square root of the following number by the prime factorization method. तो इस मेथड से हमें निकालना है square Root इन नंबर्स का। तो ये नंबर हमें दिए हैं, तो इन सब का हम square Root निकालेंगे। तो चलिए निकालते हैं। सबसे पहले जो है सेवन टू नाइन है, फोर हंड्रेड है, ये नंबर जो है आप नोट कर लीजिए या बुक खोल लीजिए अपनी N C E R T class eighth math की, तो उसमें से ये सारे नंबर जो है हम सॉल्व करते चलेंगे। तो चलिए जो फोर्थ है वो हम सॉल्व कर लेते हैं। तो जो फोर्थ क्वेश्चन है, सबसे पहले जो है हमारे पास जो नंबर है वो क्या है, सेवन टू नाइन था। तो प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से हमें इसका जो है square Root निकालना है। तो सबसे पहले जो है सेवन टू नाइन जो है ये किस पे जाएगा, टू के जो पहाड़े पे तो ये जाएगा नहीं, टू के टेबल पे नहीं जाएगा, तो तीन पे हम इसको करते हैं। तो तीन पे करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, यहाँ पे टू फोर्टी थ्री आ जाएगा। तीन दूनी छः, तीन चौके बारह, तीन तीन नौ। फिर यहाँ पे लास्ट में तीन है, यानी कि ये जो है फिर दोबारा से तीन पे जाएगा। अब तीन अट्ठे चौबीस, तीन एकम तीन, यहाँ पे ऐसे, और इसी तरह से तीन सत्ताईस पे आ जाएगा क्योंकि सताईस तीय इक्यासी होता है। फिर तीन पे जाएगा, तीन में सत्ताईस होता है, और फिर तीन पे जाएगा, तीन तीया नौ होता है, और फिर तीन पे जाएगा, तीन एकम तीन होता है। तो यहाँ पे ये जो है इसका ये बन जाता है। अब जो सेवन टू नाइन है किसके बराबर आया, तो हम इसके दो दो के फैक्टर बना लेते हैं, दो बार तीन, दो बार तीन, दो बार तीन, और इन दो बार तीन की जगह हम क्या लिखेंगे, सिर्फ एक तीन, यानी कि पेयर की जगह हमें एक लिखना है, दो की जगह। तो तीन आ गया एक बार, ये दूसरी बार आ गया, और यहाँ पे ये तीसरी बार आ गया। तो इस तरह से हमने लिखा तीन तीय नौ तीय सत्ताईस। तो इसका आंसर क्या आ गया हमारे पास, सत्ताईस आंसर आ गया। तो सेवन टू नाइन का जो है अगर हम निकालें तो हमारा सत्ताईस होता है, जो कि square Root होता है। जो दूसरा नंबर है वो है फोर हंड्रेड। तो फोर हंड्रेड का हम इसी मेथड से निकालते हैं। तो फोर हंड्रेड है तो ये दो पे चला जाएगा सबसे पहले टू के टेबल पे, तो दो दूनी चार और पीछे दो ज़ीरो, फिर टू टू पे चला जाएगा, यहाँ पे हंड्रेड आ जाएगा, फिर टू पे ये चला जाएगा, यहाँ पे फिफ्टी आ जाएगा, और फिर टू पे चला जाएगा, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। अब ट्वेंटी फाइव तो दो पे नहीं जाएगा, तीन पर भी नहीं जाएगा, चार पर भी नहीं जाएगा, क्योंकि फोर तक के टेबल में ट्वेंटी फाइव नहीं आता। फाइव पे चला जाएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, और फिर फाइव वन ज़ा फाइव। तो यहाँ पे ये बनता है। अब वैसे ही हमें पेयर बना लेने हैं, जोड़े बना लेने हैं, दो का ये दो सेम है, ये दो सेम है, यानी कि इन पेयर की जगह आपको एक एक नंबर लिखना है। तो यहाँ पे पहले दो, फिर दो और फिर क्या आ जाएगा पाँच। देखिए इसकी जगह दो, इसकी जगह दो, इसकी जगह पाँच। तो यहाँ पे क्या आ गया, दो दूनी चार पंजे बीस। तो यहाँ पे ये क्या आ गया, बीस आ गया। तो यहाँ पे प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से हमें जो ये मिला बीस मिला, यानी कि अगर हम अंडर रूट फोर हंड्रेड की बात करें, अंडर रूट फोर हंड्रेड की बात करें तो उसकी वैल्यू होती है ट्वेंटी। तो ये आप निकाल सकते हैं। तीसरा जो नंबर था हमारे पास वो क्या था, वो नंबर आप नोट रखिए सारे, वन सेवन सिक्स फोर ये नंबर था। तो अब यहाँ पे देखिए वन सेवन सिक्स फोर है, लास्ट का नंबर हमें देखना होता है कि किसके टेबल पे जाएगा। फोर है, दो के टेबल पे चला जाएगा, टू एट दो अट्ठे सोलह और फिर दो अट्ठे सोलह, दो दूनी चार, आठ सौ बयासी आ गया। फिर दो पे हम इसको कर देंगे, ये आ गया फोर फोर्टी वन आ जाएगा। अब वन तो जो है लास्ट में, तो टू के टेबल पे तो ये जाएगा नहीं, थ्री के पे जाएगा। यहाँ पे आ जाएगा हमारा वन, तीन एकम तीन, तीन चौके बारह, तीन सत्ते इक्कीस, एक सौ सैंतालीस आ जाएगा। अब जो एक सौ सैंतालीस है वो तीन के पे नहीं जाएगा, क्योंकि तीन चौके बारह और हाँ तीन पे चला जाएगा ये, तीन चौके बारह और तीन निम्मे सत्ताईस। अब उनंजा आ गया। अब उनंजा जो है फोर्टी नाइन जो है तीन के टेबल पे नहीं जाएगा, यानी कि सेवन के टेबल पे, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन और फिर से जो है सेवन वन जा सेवन, ये आ गया। अब जो है इनके हम जोड़े बना लेंगे, इसका एक इसका और एक इसका, यानी कि हम हमारे पास क्या आ गया two into three into seven आ गया, दो तीय छः, छः सत बयालीस, तो ये आ जाएगा फोर्टी टू, यानी कि सत्रह सौ चौंसठ का फोर्टी टू आ जाएगा। अगर हम इसका अंडर रूट देखें तो जो है Square Root देखें जो इस तरह से हम फोर्टी टू निकाल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट नंबर लेते हैं। नेक्स्ट नंबर था हमारे पास, बुक के अंदर देख लीजिए फोर ज़ीरो नाइन सिक्स है हमारे पास नंबर, इसको हम निकालते हैं। अब फोर ज़ीरो नाइन सिक्स है तो पीछे सिक्स है तो टू के टेबल पे चला जाएगा। यहाँ पे क्या आ जाएगा, दो दूनी चार, जीरो का जीरो, दो चौके आठ, दो अट्ठे सोलह, ये आ जाएगा। और फिर टू के टेबल पे वन ज़ीरो टू फोर, एक हज़ार चौबीस आ जाएगा। फिर टू पे टू के टेबल पे दो पंजे दस, दो एकम दो, दो दूनी चार, पाँच सौ बारह आ जाएगा। फिर टू के टेबल पे ये आ जाएगा दो सौ छप्पन आ जाएगा। और फिर टू के टेबल पे ये आ जाएगा एक सौ अट्ठाईस, करते चले जाइए आप। और फिर टू के टेबल पे दो छक्के बारह, दो चौके आठ, फिर टू के टेबल पे दो तिया छः, दो दूनी चार, बत्तीस आ गया। अब बत्तीस सोलह दूनी बत्तीस होता है। और यहाँ पे जो है हमारा, इसको ऊपर ले लेते हैं थोड़ा, तो यहाँ पे दो अट्ठे सोलह आ गया और फिर दो चौके आठ आ गया, फिर दो दूनी चार आ गया और फिर दो एकम दो आ गया। तो काफ़ी लंबा चला ये, तो इसको हम देख लेते हैं।
अब देखिए जो इसके फैक्टर बने हैं तो वो कौन कौन से बने हैं वो देख लेते हैं। इसके पेयर में एक पेयर, दो पेयर, तीन पेयर, चार पेयर, पाँच पेयर, छः पेयर, वो भी सिर्फ दो दो के, यानी कि दो को छः बार मल्टीप्लाई हमें करना है। तो तीन हमने ये लिख लिए और तीन हम ये लिख लेते हैं, दो एक दो तीन चार पाँच और एक छः, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूना चौंसठ, सिक्सटी फोर जो है इसका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से आप इसको सोल्व कर लेंगे। ये चारों नंबर हैं। चलिए नेक्स्ट नंबर की तरफ चलते हैं। जो हमारा नेक्स्ट नंबर है वो क्या है तो उसको हम देख लेते हैं। नेक्स्ट नंबर है हमारे पास जो फिफ्थ नंबर है वो है seven seven four four, seven seven four four. इसका करते हैं हम प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से इसको सोल्व करते हैं। दो के पहाड़े पे जाएगा क्योंकि पीछे चार है, तो आप करते चले जाइए, थ्री एट सेवन टू आ जाएगा यहाँ पे। उसके बाद ये जो है टू वन नाइन, उन्नीस दूना अठतीस होता है, ये तो सीधा ही है, और छत्तीस दूना बहत्तर होता है, उन्नीस छत्तीस आ गया। उसके बाद दो के पहाड़े पे आ जाएगा, दो नी में अठारह, दो छिक्के बारह, दो अट्ठे सोलह, नौ सौ अड़सठ आ गया। अब फिर जो दो के पहाड़े पे जाएगा, दो चौके आठ, दो अट्ठे सोलह और फिर दो चौके आठ, चार सौ चौरासी आ गया। दो के पहाड़े पे दो दूनी चार, दो चौके आठ, दो दूनी चार, दो सौ बयालीस आ गया। उसके बाद दो एकम दो, दो दूनी चार, दो एकम दो, एक सौ इक्कीस आ गया। अब एक सौ इक्कीस जो है ये तीन के पहाड़े पर भी नहीं जाएगा क्योंकि तीन चौके बारह, एक बच जाएगा। और इसी तरह से अगर हम करते चले जाएंगे तो ग्यारह पे जाएगा। ग्यारह ग्यारह जो होता है एक सौ इक्कीस होता है, ग्यारह इंटू ग्यारह अगर हम करते हैं तो ये भी आपको याद रखने चाहिए थोड़ी बहुत जो टेबल हैं, तो ग्यारह इंटू ग्यारह एक सौ इक्कीस होता है। तो ये टेबल हमारे बनते हैं। पेयर बनाइए, एक पेयर, दो पेयर, तीन पेयर और एक चार पेयर, यानी कि तीन तो हमारे दो आएंगे और एक ग्यारह आएगा। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं तीन दो है और एक एक है हमारे पास ग्यारह। तो यहाँ पे दो दूनी चार दूनी आठ और ग्यारह आठ क्या होता है अट्ठासी, एटी एट। तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट नंबर की तरफ चलते हैं, वो है नाइन सिक्सटी। चलिए इसके फैक्टर बनाते हैं। Nine six zero four, sorry nine six zero four जो है ये है हमारा नेक्स्ट नंबर। पीछे फोर है यानी कि दो पे चला जाएगा। दो चौके आठ, दो अट्ठे सोलह, दो दूनी चार, अड़तालीस सौ दो आ गया। अब अड़तालीस सौ दो को फिर हम दो पे करते हैं, दो दूनी चार, दो चौके आठ, दो एकम दो। अब ये पीछे एक आ गया, तो एक जो है वो हमारा जा सकता है, तो तीन पे तीन अट्ठे चौबीस, जीरो बच गया, एक बच गया, तो तीन ये नहीं कामयाब होगा। यहाँ पे सेवन पे आ जाते हैं, सेवन पे ये चला जाएगा, सात ये इक्कीस, तीन बच गए, सात चौका अट्ठाईस, फिर दो बच गए, सात ये इक्कीस, तो सात पे चला जाता है, तीन सौ तरतालीस यहाँ आ गया। और फिर सात पे उसके बाद सात चौका अट्ठाईस, छः बचता है सात निम्मे तिरसठ, तो ये आ जाएगा सात पे, और फिर सेवन सेवन फोर्टी नाइन और फिर सेवन वन जा सेवन, ये आ गया। चलिए इसके फैक्टर बनाते हैं, एक दो का बना और बाकी जो ये बने सात सात के बने, यानी कि two into seven into seven यही बना, यानी कि ये बन गया सत्तू सत उनंजा, seven into seven forty nine into two ninety eight, ये आ गया इसका आंसर। नेक्स्ट नंबर की चल, तरफ चलते हैं, वो है हमारे पास five nine two nine, five nine two nine ये नंबर है हमारे पास। तो यहाँ पे नाइन है पीछे, तो दो पे तो ये जाएगा नहीं, तीन पे आप इसको करके देख सकते हैं, उस पर भी नहीं जाएगा, तो ये सात के ऊपर जाएगा। जब सात पे आप करेंगे तो ये बन जाएगा आठ सौ सैंतालीस, सत उठे छप्पन, तीन बचा, सात चौका अट्ठाईस, चार बचा, सत्तू सत उनंजा, आठ सौ सैंतालीस बन जाता है। अब फिर जो है सात है इसके पीछे, तो सात एकम सात, सात दूनी चौदह, सात एकम सात, एक सौ इक्कीस आ गया। अब एक सौ इक्कीस हमने यहाँ पे भी किया था, ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस होता है, तो ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस और ग्यारह वंजा ये हो जाएगा। इसके फैक्टर बनाते हैं, इसके सिर्फ दो बनेंगे, एक सेवन आएगा और एक इलेवन आएगा, ये दो की जगह सेवन और दो की जगह इलेवन, तो ये क्या आ जाएगा हमारा आंसर सेवेंटी सेवन आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर की तरफ चलते हैं, nine two one six, nine two one six ये वाला नंबर जो है थोड़ा बड़ा होगा क्योंकि काफ़ी बड़ा नंबर है। तो नाइन टू वन सिक्स जो है इसको हम सोल्व करते हैं। तो नाइन टू वन सिक्स की जगह सबसे पहले जो है ये किस पे जाएगा, पीछे छः है तो दो पे चला जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा दो चौके आठ, दो छिक्के बारह, जीरो और आठ, दो अट्ठे सोलह हो जाएगा। फिर दो पे चला जाएगा ये, दो दूनी चार, दो तीन छः, दो चौके आठ, तेईस सौ चार आ गया। फिर दो पे चला गया, दो एकम दो, दो एकम दो, दो पंजे दस, दो दूनी चार, ग्यारह सौ बावन आ गया। अब फिर जो है दो पंजे दस, दो सत्ते चौदह, दो छिक्के बारह, पाँच सौ छिहत्तर आ गया। फिर दो पे चला जाएगा, दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह और दो अट्ठे सोलह, दो सौ अट्ठासी आ गया। उसके बाद दो सौ अट्ठासी को आप आराम से कर ही सकते हैं, एक सौ चौवालीस आ जाएगा। फिर दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार, बहत्तर आ गया। फिर छत्तीस आ गया। इस तरह से आप इसको सोल्व करते चले जाएंगे। तो छत्तीस के बाद यहाँ पे अट्ठारह आ गया, नौ आ गया। अब नौ तो दो पे जाएगा नहीं, तीन तीन नौ आ गया और यहाँ पे तीन एकम तीन आ गया, थोड़ा बड़ा नंबर बना है। तो फैक्टर बना लेंगे, दो दो के इनको मल्टीप्लाई कर देंगे और कितने बनेंगे, एक दो दो तीन चार पाँच, तो दो आएंगे और एक तीन आएगा। तो इसको जब हम सोल्व करेंगे तो वो हमारा क्या बन जाएगा वो देख लेते हैं। पाँच दो एक दो तीन चार पाँच और एक हमारे पास आएगा जो तीन है। ये दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह पाँच दो थे, एक दो तीन चार, चार लिखे हैं हमने, पाँच, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस तीये नाइन्टी सिक्स, ये आ जाएगा इसका आंसर। तो इस तरह से ये इसका आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर की तरफ चलते हैं। तो आप सीख ही गए होंगे किस तरह से इनको निकालना है। नेक्स्ट नंबर है हमारा फाइव टू नाइन। तो फाइव टू नाइन का फैक्टराइजेशन जो है, फाइव टू नाइन का फैक्टराइजेशन क्या रहेगा। अब जो फाइव टू नाइन का फैक्टराइजेशन तीन पे करके देखें, तीन एकम तीन, दो बचता है, तीन सत्ते की तीन पे नहीं जाता। इसी तरह से आप करते चले जाएंगे तो ये इसको आपको याद रखना पड़ेगा, ये ट्वेंटी थ्री पे जाएगा। ट्वेंटी थ्री के और ट्वेंटी थ्री को जब मल्टीप्लाई करते हैं तो फाइव टू नाइन आता है। तो इसलिए जो है इसको थोड़ा सा आपको ये चीज़ें याद होनी चाहिए कि ग्यारह इंटू ग्यारह क्या है, एक सौ इक्कीस होता है जो हमने पढ़ा, और ट्वेंटी थ्री इंटू जो ट्वेंटी थ्री है वो कितना होता है हमारा फाइव टू नाइन होता है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए थोड़ी। तो यहाँ पे जो है फाइव टू नाइन का अगर हम डायरेक्ट देखें तो जो है तेईस ही बनता है, एक ही जोड़ा बनता है, यानी जो इसका आंसर है सीधा तेईस ही याद रख सकते हैं, फाइव टू नाइन का तेईस बनता है। ठीक है, नेक्स्ट नंबर लेते हैं। जो नेक्स्ट नंबर है वो है हमारा एटी वन हंड्रेड। तो एटी वन हंड्रेड को सोल्व करते हैं। तो एटी वन हंड्रेड जो है इसको हम सोल्व करते हैं, दो पे चला जाएगा, दो पे ये आ जाएगा फोर जीरो फाइव जीरो। अब दो पे जब आप इसको करेंगे तो आप इसको करते रहिएगा, मैं आपको बताता रहता हूँ क्या क्या आएगा। टू ज़ीरो टू फाइव आ जाएगा। अब यहाँ पे फाइव आ गया है तो दो पे तो ये जाएगा नहीं, तो ये तीन पे चला जाएगा हमारा, और ये यहाँ पे सिक्स सेवेंटी फाइव आ जाएगा। और फिर से तीन पे करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा दो सौ पच्चीस आ जाएगा। फिर आप इसको तीन पे करेंगे ये आ जाएगा हमारा सेवेंटी फाइव आ जाएगा, और पच्चीस तीन पचहत्तर होता है, यानी कि ट्वेंटी फाइव इंटू थ्री, और फिर ये पच्चीस आ गया, अब ये तीन पे भी नहीं जाएगा, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और फाइव वन जा फाइव। तो ये इसका आंसर बनेगा, एक जोड़ा, ये दूसरा जोड़ा, ये तीसरा जोड़ा, ये फोर्थ जो है, यानी कि दो into three into three into five यही बनता है। तो यहाँ पे दो तीय छः तीय अठारह, अठारह पंजे एटीन इंटू फाइव नाइन्टी बन जाता है। तो ये जो है हमारे ये सारे जो नंबर बनते हैं, देखिए हमारा जो ये क्वेश्चन था ये हम एटी वन हंड्रेड तक सॉल्व कर चुके हैं, जो कि ये फोर्थ क्वेश्चन था। अब देखिए फिफ्थ की बारी आती है। For each of the following number find the smallest whole number. हमें एक ऐसा smallest whole number find out करना है जिससे कि हम जब इसको मल्टीप्लाई करें तो हम परफेक्ट Square नंबर हमें मिले, परफेक्ट Square नंबर मिले। Also find the square root of the square number. जो हमें Square नंबर मिलेगा उसका फिर Square Root भी निकालना है। तो थोड़ा सा लंबे क्वेश्चन हो जाएंगे। टू फिफ्टी टू का हम निकालते हैं, चलिए करते हैं इसको सोल्व। तो ये नंबर जो है नोट कर लीजिए। अब यहाँ तक हम निकालेंगे तो नोट रखिएगा अपने नंबर, क्योंकि बार बार हम इस पेज पे नहीं आएंगे। चलिए तो पहले जो है हम निकालते हैं टू फिफ्टी टू का प्राइम फैक्टराइजेशन द्वारा जो नंबर आएगा वो निकालते हैं। तो दो पे चला जाएगा ये, यहाँ पे क्या आएगा एक सौ छब्बीस आएगा, फिर दो पे चला जाएगा, यहाँ पे तिरसठ आ जाएगा, और अब तिरसठ तो दो पे जाएगा नहीं, तो तीन इक्कीस तिरसठ होता है, तीन सत्ते इक्कीस होता है, और सेवन वन जा सेवन होता है। तो यानी कि अब अगर आप इसके जोड़े बनाएं तो देखिए यहाँ पे एक कमी रहती है, एक एक पेयर बन गया, दूसरा पेयर बन गया, सात तो एक ही है यहाँ पे। तो यानी कि आपको क्या ऐड करना पड़ेगा, टू इंटू थ्री तो ठीक है, लेकिन जो है आपको एक और चीज़ ऐड करनी पड़ेगी, वो है हमारा सेवन। सेवन जो है वो हमें चाहिए, एक मिसिंग है। देखिए इस पेयर का टू बन गया, इस पेयर का थ्री बन गया, ये तो ठीक है, लेकिन सात एक है, तो हमें जो सात है वो चाहिए। अब जो ये सात है ये हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा परफेक्ट Square के लिए, सात से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो ही आपको जो मिलेगा परफेक्ट Square मिलेगा, और वो हो जाएगा हमारा सत्रह सौ चौंसठ। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवनटीन सिक्सटी फोर आपका आंसर आएगा। अब अगर हम सेवनटीन सिक्सटी फोर को जो अंडर रूट देखें तो वो क्या आएगा, एक तो दो था हमारे पास, एक तीन था, और एक जो सात से मल्टीप्लाई करके तो हमें सात भी मिल जाएगा। दो तीन छः, छः सात बयालीस, बयालीस जो है हमारा रहेगा इसका अंडर रूट। तो हमें क्या करना पड़ा, सात से मल्टीप्लाई करना पड़ा, तो सात हमें यहाँ मिल गया। जब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो बयालीस जो है इसका जो है हम Square Root आसानी से निकाल सकते हैं। चलिए दूसरा नंबर लेते हैं। दूसरा नंबर क्या था हमारे पास, दूसरा नंबर था हमारे पास वन एट्टी, वन एट्टी नंबर लेते हैं। तो पहले तो जो है इसको हम करके देखते हैं कि क्या इसके पूरे पेयर बन जाते हैं। तो पहले तो दो पे जाएगा दो नब्बे, और फिर दो पे जाएगा दो पैंतालीस, पैंतालीस दूना नब्बे। अब दो जो है पैंतालीस पे तो जाएगा नहीं, तो तीन पे ये चला जाएगा, तीन एकम तीन और एक बचता है तीन पंजे पंद्रह, यानी कि पंद्रह तीन पैंतालीस, और फिर तीन पंजे पंद्रह, और फिर पाँच एकम पाँच। अब यहाँ पे देखिए एक पेयर बना, दूसरा बना, पाँच नहीं है हमारे पास, यानी कि दो है, तीन है, पाँच एक ही है, तो हमें पाँच से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इस नंबर को। तो जब हम एक सौ अस्सी को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, एक सौ अस्सी को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा नौ सौ, अठारह पंजे नब्बे होता है तो ये नौ सौ आ जाएगा। अब ये पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पे हम पाँच ले लेंगे, तो पाँच तीन पंद्रह दूनी तीस, यानी कि जो तीस आएगा वो इसका Square Root आ जाएगा। तो इस नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ा इसे, और इसका जब हमने Square Root निकाला वो थर्टी निकला। तो इस तरह से आप निकाल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट नंबर लेते हैं, वो था हमारे पास वन थाउजेंड एट था। तो चलिए इसको सोल्व करते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से। दो पे जाएगा तो दो पे जाएगा तो क्या आएगा, लिखते रहिए पाँच सौ चार, फिर दो पे जाएगा दो सौ बावन।
यही आएगा। जब आप ऐसे टेबल आप मल्टीप्लाई करना सीख जाएंगे तो आपकी स्पीड जो है इंक्रीज हो जाएगी। तो ये 126 आ जाएगा, दो छक्के बारह, दो तीन छः, तिरसठ आ जाएगा। अब 63 है, 3 है पीछे तो 2 पे नहीं जाएगा, तो 3 पे जाएगा। इक्कीस तीन तिरसठ होता है और इसी तरह तीन सत्ते इक्कीस होता है। 7 किसी पे नहीं जाता, यानी कि सेवन वन जा सेवन। पेयर बनाइए, एक जोड़ा, दो जोड़ा, तीन जोड़ा, 7 नहीं है, एक ही सात है, यानी कि आपने क्या मिला, 2 मिला, एक 2 मिला और एक 3 मिला। इस पेयर की जगह 2, इस पेयर की जगह 2, इसकी जगह 3। अब 7 नहीं है इसमें, तो आपको इसको, इस नंबर को 7 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा पहले। तो जब आप इस नंबर को 7 से मल्टीप्लाई करेंगे आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा 7056। आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये नंबर आएगा 1008 को 7 से, 7056। तो 7056 अब जो है आपको 3 मल्टीप्लाई, आपने इससे 7 मल्टीप्लाई कर दिया, यानी कि 7 यहाँ भी आ गया, जोड़ा बन गया। दो दूनी चार तीन बारह, बारह सत चौरासी, यानी कि ये जो 84 है वो इसका जो है Square Root बन जाएगा। आसान है, निकाल लेंगे। नेक्स्ट नंबर जो है वो है 2028। चलिए इसके बारे में देखते हैं। यहाँ पे क्या आ जाएगा, दस चौदह, यानी कि दस दूनी बीस, चौदह दूनी अट्ठाईस, ये तो सीधा बीस अट्ठाईस आ गया। ये क्या आ गया, दो पंजे दस, ये आ गया, और जीरो का जीरो, क्योंकि आगे तो 14 है, तो दो पंजे दस, उसके बाद जीरो सात, पाँच सौ सात आ जाएगा। उसके बाद ये 7 है इसमें, अब ये 3 पे जाएगा, तो 3 पे जाएगा, यानी कि ये आ गया 169 आ गया। अब फिर जो है अगर आप इसको 3 पे करके देखेंगे तो 3 पे नहीं जाएगा, 7 पे भी नहीं जाएगा, तो ये जाके आएगा 13। अब 13 इंटू थर्टीन भी आप याद रखिए 169 होता है, 13 इंटू थर्टीन वन सिक्स नाइन के बराबर होता है। ये चीज़ें जो हैं थोड़ी सी याद रखने की ज़रूरत है। चलिए इसके फैक्टर बनाते हैं। एक पेयर बन गया 2 का, एक 13 का बन गया, लेकिन यहाँ पे 3 एक ही है, तो यानी कि आपको 3 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो जो 2028 है इसको आपको 3 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि हमें 3 का पेयर पूरा करना है। और जब आप इसको 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको नंबर मिलेगा 6084। और यहाँ पे कौन कौन से जोड़े बन गए, 2 का इंटू तीन इंटू तेरह। जब आप 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 3 आ गया, तो तेरह तीन उनतालीस, उनतालीस दूना अठहत्तर, यानी कि 78 जो है इसका Square Root हो जाएगा। इस तरह से आप सोल्व कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट नंबर की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट नंबर है हमारा चौदह सौ अट्ठावन, चौदह सौ अट्ठावन। चलिए इसको सोल्व करते हैं 1458 को। तो पहले तो 2 पे ही चला जाएगा। अब आप नंबर जो है फटाफट लिखते रहिए, सेवन टू नाइन हो गया, फिर पीछे 9 है तो 3 पे हम इसको करेंगे तो ये हो गया हमारा 243 हो गया। फिर 3 पे करेंगे ये 81 आ जाएगा, और 81 3 पे जाता है, बिल्कुल जाता है, 27, 27 3 पे जाता है, बिल्कुल, तीन में सत्ताईस और नौ तीन तीन नौ और तीन तीन एकम तीन, यही बना। अब देखिए 2 अकेला है, ये फैक्टर बन गया, ये जोड़ा बन गया, ये जोड़ा बन गया, 2 अकेला है तो यानी कि 2 इससे मल्टीप्लाई होगा, फोर्टीन अकेला है तो इसका जो है यहाँ पे पेयर क्या बना, ये बना हमारा तीन, three into three into three ये बना। अब ये दो इससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो यहाँ पे जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये नंबर आएगा आपके पास टू नाइन वन सिक्स। तो मल्टीप्लाई करेंगे तो टू नाइन वन सिक्स आ जाएगा, यानी कि यहाँ भी टू मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तीन तीन होती है सत्ताईस दूना फिफ्टी फोर, यानी कि चौवन आ जाएगा। तो ये आंसर आ जाएगा फोर्टीन फिफ्टी एट का। तो ये आंसर आपका आ जाएगा। तो यहाँ फोर्टीन फिफ्टी एट तक हमने सॉल्व किए। तो नेक्स्ट नंबर जो है वो ले लेते हैं, वो है हमारा सेवन सिक्सटी एट। तो सेवन सिक्सटी एट को जो है सॉल्व करते हैं, तो सेवन सिक्सटी एट ले लेते हैं और इसको सॉल्व करते हैं। तो सेवन सिक्सटी एट हमने लिया, तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले जो है ये दो पे चला जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, दो तीन छः, दो अट्ठे सोलह, दो चौके आठ, थ्री एटी फोर आ गया। उसके बाद फिर से ये दो पे चला जाएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा वन नाइन्टी टू, और फिर से ये दो पे चला जाएगा, दो नहीं में अठारह, दो छिक्के बारह, नाइन्टी सिक्स, फिर से दो पे चला जाएगा, दो चौके आठ, दो अट्ठे सोलह, और फिर से दो पे चला जाएगा, चौबीस दूना अड़तालीस, फिर से दो पे चला जाएगा बारह, फिर से दो पे चला जाएगा छः, फिर से दो पे चला जाएगा तीन, और फिर जाएगा ये तीन पे, थ्री बन गया थ्री। अब देखिए यहाँ पे एक पेयर, एक पेयर बन गया, दो पेयर बन गया, तीन पेयर बन गया, चार पेयर बन गया, तीन मिसिंग है, एक तीन आगे नहीं है। तो इसको हम करेंगे तीन से मल्टीप्लाई, और सेवन सिक्स एट इंटू थ्री जब हम इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे टू थ्री ज़ीरो फोर ये नंबर मिलेगा। और जब आप इसके जोड़े बनाएंगे यानी कि ये क्या बन गया, एक दो आ गया, एक दो आ गया, एक दो और है, एक दो और है, और एक तीन आपने मल्टीप्लाई कर दिया, एक दो तीन चार, चार तो दो हैं और तीन आपने एक और मल्टीप्लाई कर दिया तो तेईस सौ चार आ गया। दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह तीन अड़तालीस जो है इसका आंसर आ जाएगा अड़तालीस। तो ये है हमारा फिफ्थ क्वेश्चन। तो फिफ्थ क्वेश्चन को आप इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए जो है सिक्स्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। जो सिक्स्थ क्वेश्चन है ये है, for each of the following number find the smallest whole number by which it should be divided. अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या था, इट शुड बी मल्टीप्लाइड था, यहाँ पे इट शुड बी डिवाइडेड है, डिवाइड करना है so as to get a perfect square मिल सके, और फिर Square Root निकालना है उसी नंबर का। तो ये नंबर नोट डाउन कर लीजिए सारे, क्योंकि इनको हम सोल्व करने जा रहे हैं, जो ये सारे नंबर हैं तो इनको हम सोल्व करेंगे। तो चलिए सोल्व करते हैं। तो सबसे पहला जो नंबर है, सबसे पहला नंबर है 252। तो हमने क्या लेना है, 252 ले लिया। तो 252 सबसे पहले तो हम इसका जो है Square Root जो है प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से इसको सोल्व करेंगे। तो प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड दो पे चला जाएगा ये ये तो हम समझ ही चुके हैं अब प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड। और फिर जो आ जाएगा यहाँ सिक्सटी थ्री आ जाएगा, फिर जो तीन पे जाएगा तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, और फिर जाएगा तीन सत्ते इक्कीस, और फिर जाएगा सात एकम सात। अब यहाँ पे देखिए जो हमारे पास जो है ये जोड़े बनते हैं, लेकिन सात का सात एक और मिसिंग है। अब इस सात को हमें, अब हमें तो डिवाइड करना है तो इस नंबर से डिवाइड करना पड़ेगा, तभी जो है हमारा परफेक्ट नंबर मिलेगा। यानी कि दो सौ बावन को आप सात से डिवाइड कर दें। जब दो सौ बावन को आप सात से डिवाइड करेंगे तो ये क्या आ जाएगा आपके पास, यानी कि दो सौ बावन के फैक्टर ये बने, क्या बने, टू इंटू थ्री यही बने, टू इंटू थ्री, और ये सारा लिख लेते हैं हम जो ये फैक्टर बने हैं, two into two into three into three into seven, यही है दो सौ बावन के बराबर। अब अगर हम सात से इसको डिवाइड कर दें, सात से डिवाइड कर दें तो हमारे पास तो यही बचे, ये फैक्टर बचे, यानी कि ये हमने काट देना है क्योंकि डिवाइड करना है इसमें। तो अब जो ये है, अब इन दो की जगह एक लिखेंगे हम दो, और इन तीन की जगह एक तीन, यानी कि दो तीन छः, तो छः आ गया, यानी कि जो छः आएगा हमारा आंसर आएगा। अब छः जो है, यानी कि जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो क्या आता है ये भी आप देख लीजिए, ये आएगा थर्टी सिक्स, दो दूनी चार, चार तीन बारह, बारह तीन छत्तीस, छत्तीस आता है क्योंकि सात आप काट चुके हैं, छत्तीस का Square Root छः आ जाएगा, छिक छिक छत्तीस। तो ये जो है आप देख सकते हैं इसका अंडर रूट अगर हम निकालें तो छः आ जाता है। तो इस तरह से आप इसको सॉल्व करेंगे। चलिए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, वो है हमारा टू नाइन टू फाइव। तो नेक्स्ट नंबर है टू नाइन टू फाइव, तो इसको हम सॉल्व करते हैं पहले प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से। तो ये है हमारा फाइव है पीछे, तो ये हम तीन पे या पाँच पे करके देखेंगे, तो तीन पे करेंगे जब इसको तो ये आ जाएगा नाइन सेवेंटी फाइव आ जाएगा। फिर हम तीन पे करेंगे इसको तो ये आ जाएगा थ्री ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, और फिर थ्री ट्वेंटी फाइव तीन पे नहीं जाएगा, ये पाँच पे जाएगा, और यहाँ पे आ जाएगा सिक्सटी फाइव, और सिक्सटी फाइव जो है फिर पाँच पे जाएगा, तेरह पंजे पैंसठ होता है, और फिर जो तेरह पे करेंगे तेरह पंजा तेरह। तो यहाँ पे देखिए ये पेयर बनता है, ये पेयर बनता है, लेकिन तेरह जो है एक एक्स्ट्रा है, तो यानी कि हमें इसको तेरह से डिवाइड करना पड़ेगा, या फिर कहें कि सीधा तेरह को काट दें तो क्या बन जाएगा, तीन तीन नौ, नौ पंच पैंतालीस, और पैंतालीस पंजे जब आप इसको करेंगे तो ये आपका आ जाएगा दो सौ पच्चीस। तो ये जो है दो सौ पच्चीस जो है ये आपको नंबर मिलेगा। और इसका Square Root अगर हम देखें तो एक तीन और एक पाँच, यानी कि तीन और पाँच, ये क्या आ जाएगा पंद्रह, पंद्रह दो सौ पच्चीस का बनेगा। दो सौ पच्चीस कैसे आया, तीन तीन नौ पंच पैंतालीस पंजे दो सौ पच्चीस, इस तरह से आया। और इस दो सौ पच्चीस का ये हम फैक्टर बना ही चुके हैं, एक पेयर की जगह तीन, दो पेयर के जो पाँच हैं उनकी जगह पाँच, तीन पंजे पंद्रह, तो पंद्रह आंसर आ जाएगा। थर्ड चलते हैं थ्री नाइन्टी सिक्स, जो नेक्स्ट नंबर है वो है थ्री नाइन्टी सिक्स नंबर है। चलिए इसके फैक्टर बनाते हैं, दो पे वन नाइन्टी एट बन गया, उसके बाद फिर दो पे गया और ये बन गया हमारा नाइन्टी नाइन बन गया, फिर तीन पे जाएगा, यहाँ पे तैंतीस बन जाएगा और फिर आप तीन पे इसको कर देंगे, ये ग्यारह बन जाएगा और फिर आप ग्यारह पे करेंगे क्योंकि ग्यारह तो किसी पे जाएगा नहीं। अब यहाँ एक पेयर ये बन गया, एक पेयर ये बन गया, ग्यारह ज़्यादा है तो हमें इसको ग्यारह से ही डिवाइड करना पड़ेगा, यानी कि ये ग्यारह कट आउट हो जाएगा। तो दो दूनी चार, तीन बारह, तीन छत्तीस, जो छत्तीस है वो तो बनेगा इसका जो नंबर है। अब इसका जो इसका अंडर रूट अगर हम निकालें Square Root तो वो क्या रहेगा, इस पेयर की जगह दो की जगह दो आ गया और इस पेयर की जगह तीन आ गया, यानी कि तीन दूनी छः, तो इसका छत्तीस का छः आ जाएगा, सिंपल है। नेक्स्ट जो नंबर है वो है हमारा टू सिक्स फोर फाइव। तो टू सिक्स फोर फाइव जो ये नंबर है, पहले तो प्राइम फैक्टराइजेशन इसका कर लेते हैं। तो जब ये फाइव है पीछे तो फाइव पे ही डायरेक्ट आप इसको करके देख सकते हैं या तीन पे करके देख सकते हैं। तो फाइव टू नाइन जो है यहाँ पे आ जाएगा। अब जो फाइव टू नाइन है ये हम पहले कर चुके हैं, twenty three into twenty three five two nine होता है, तो ट्वेंटी थ्री वन जा ट्वेंटी थ्री। अब ये तो जो है एक पेयर बन जाता है, लेकिन ये जो फाइव है यहाँ पे ज़्यादा है एक, तो आपको इसको फाइव से ही डिवाइड करना पड़ेगा। और जब आप इसको फाइव से डिवाइड करेंगे तो जो twenty three into twenty three है वो क्या आ जाएगा आपका फाइव टू नाइन आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए twenty three into twenty three into five ज़्यादा था, आपने फाइव से डिवाइड कर दिया तो यही बचा ट्वेंटी थ्री इंटू ट्वेंटी थ्री, और ट्वेंटी थ्री इंटू ट्वेंटी थ्री हम जानते हैं फाइव टू नाइन होता है, तो फाइव टू नाइन ये नंबर आ जाएगा। अब जो फाइव टू नाइन है इसका अगर Square Root देखें तो वो आ जाएगा ट्वेंटी थ्री, क्योंकि इसकी जगह दोनों की जगह हम क्या लिखेंगे सिर्फ एक ट्वेंटी थ्री, तो ये इसका आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट सोल्व करते हैं। नेक्स्ट है हमारा जो नंबर है वो है अट्ठाईस सौ। तो इसको आप फटाफट से जो है सोल्व कर लीजिए क्योंकि बहुत आसान है। दो पे जाएगा चौदह सौ, दो पे जाएगा सात सौ, फिर दो पे जाएगा साढ़े तीन सौ, क्योंकि आधा आधा तो हमें करते ही चलना है। फिर जो है साढ़े तीन सौ आ जाएगा, फिर दो पे जाएगा, ये क्या बन जाएगा यहाँ पे एक सौ पचहत्तर। फिर जब है एक सौ पचहत्तर को आप पाँच पे करें तो पाँच पे करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा पैंतीस, और पैंतीस को जब आप फिर पाँच से करेंगे सात, और फिर सात पे करेंगे एक, तो ये तो आप आसानी से सोल्व कर ही सकते हैं। देखिए पेयर बनाते हैं, दो का बना, दो का बना, ये पाँच का बना, सात ज़्यादा है इसके अंदर, तो हमें क्या है सात से डिवाइड करना पड़ेगा, यानी कि अट्ठाईस सौ से अट्ठाईस सौ को सात से डिवाइड कर देंगे। अब सात से डिवाइड करेंगे तो यानी कि ये कट आउट हो जाएगा, तो हमारे पास क्या बचेगा, जो सबको मल्टीप्लाई करें, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह पंजे जो है अस्सी, और अस्सी पंजे चार सौ, और चार सौ जो है आपका आंसर आ जाएगा, यानी कि जो चार सौ है वो नंबर आ जाएगा। और अगर हम इसका अब Square Root देखें तो एक दो, इनकी जगह एक दो दूनी चार पंजे बीस, तो बीस जो है इसका Square Root आ जाएगा। तो इस तरह से फटाफट आपको जो है सोल्व करते चलना है। तो चलिए लास्ट जो है वो सोल्व कर लेते हैं। लास्ट है वन सिक्स टू ज़ीरो। फटाफट इसको सॉल्व कर लीजिए। यहाँ पे आ जाएगा 810, उसके बाद जो है 810 को अगर आप सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 405। अब यहाँ पे 5 है तो ये 3 या 5 पे जाएगा, तो आप इसको 3 पे करके देखेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा 135 आ जाएगा। फिर आप इसको 3 पे करेंगे यहाँ पे 45 आ जाएगा। फिर आप इसको 3 पे करेंगे यहाँ पे पंद्रह तीन पैंतालीस, और फिर 3 पे करेंगे तीन पंजे पंद्रह, और ये 5 किसी पे जाएगा नहीं, यानी कि पाँच एकम पाँच। अब यहाँ पे ये पेयर बन जाते हैं और 5 एक्स्ट्रा है, यानी कि इसको हमें 5 से डिवाइड करना पड़ेगा। 5 से डिवाइड करने का मतलब है कि ये कट आउट हो जाएगा। इनको मल्टीप्लाई कर लेंगे, दो दूनी चार, तीय बारह, तीय छत्तीस, छत्तीस तीय इक्यासी, इक्यासी तीय आपका आ जाएगा इक्यासी, वन, दो दूनी चार, चार तीय बारह, बारह तीय छत्तीस, छत्तीस तीय छः तीय अठारह, तीन तीय नौ, एक सौ दस, और फिर जो है इसको आप 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा आठ तीय चौबीस, दो तीन एकम तीन, तीन सौ चौबीस। तो ये जो है आपके पास आ जाता है 324 आ जाता है, जो कि एक परफेक्ट Square बनता है। और अगर इसको आप देखें Square Root इसका, तो इनकी जगह एक दो दो, दो तीय छः, छः तीय अट्ठारह, तो अट्ठारह जो बनता है वो बनता है हमारा इसका Square Root. तो ये मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, दो दूनी चार, तीय बारह, तीय छत्तीस, छत्तीस तीय जो है हमारा एक सौ आठ होता है, और सताई तीय इक्यासी होता है। सॉरी हमने मिस्टेक कर।